जय श्री कृष्णा। आइए जानते हैं सकट चौथ कब है, शुभ मुहूर्त, पूजन विधि, महत्व एवं इस दिन क्या करें क्या ना करें। माघ के महीने में सकट चौथ का त्योहार मनाया जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार माघ महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि पर सकट चौथ का व्रत रखा जाएगा। इस साल सकट चौथ का व्रत 21 जनवरी को रखा जाएगा। सकट चौथ के व्रत में माताएं अपनी संतान की लंबी आयु, अच्छी सेहत और जीवन में सुख समृद्धि की कामना के लिए भगवान गणेश की विशेष रूप से पूजा उपासना करती हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सकट चौथ का व्रत भगवान गणेश के प्रति अपनी आस्था प्रकट करने का त्योहार होता है। मान्यता है जो भी सकट चौथ का व्रत विधि विधान के साथ रखता है उसके जीवन में आने वाला संकट खत्म हो जाता है, क्योंकि सकट चौथ के दिन ही भगवान गणेश के जीवन पर सबसे बड़ा संकट आया था। प्रत्येक वर्ष माघ के महीने में सकट चौथ के दिन भगवान गणेश को मोदक, लड्डू और दुर्वा अर्पित किया जाता है। इस दिन गणेश स्तुति, गणेश चालीसा और सकट चौथ व्रत कथा का पाठ किया जाता है। आइए जानते हैं कब है सकट चौथ की तिथि, पूजा का शुभ मुहूर्त और चंद्रोदय का समय। हिंदू पंचांग की गणना के अनुसार हर वर्ष सकट चौथ का व्रत माघ महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि पर रखा जाता है। इस वर्ष चतुर्थी तिथि 21 जनवरी की सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट से शुरू होकर अगले दिन 22 जनवरी की सुबह नौ बजकर चौदह मिनट तक रहेगी। सकट चौथ के दिन बहुत ही शुभ योग बनने जा रहा है। पंचांग के अनुसार इस बार सकट चौथ पर सौभाग्य नाम का शुभ योग बनेगा।
यह शुभ योग 21 जनवरी को दोपहर तीन बजकर छः मिनट तक रहेगा। फिर उसके बाद शोभन योग शुरू हो जाएगा। सौभाग्य योग पर शुभ कार्य और पूजा करने पर हमेशा सफलता की प्राप्ति होती है। सकट चौथ पर अभिजीत मुहूर्त का समय दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। चतुर्थी तिथि पर व्रत रखने के बाद चंद्रमा का दर्शन अवश्य किया जाता है। ऐसे में 21 जनवरी की रात को सकट चौथ पर चंद्रमा नौ बजकर पाँच मिनट पर होगा। ऐसे में जो महिलाएं सकट चौथ का व्रत रखेंगी, वे पूजा के बाद चंद्रमा के दर्शन करते हुए जल अर्पित करें और परिवार की सुख समृद्धि की कामना करते हुए भगवान गणेश से आशीर्वाद प्राप्त करें। इसके बाद व्रत का पारण करें। सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के बाद व्रत का संकल्प लें। लाल वस्त्र पहनकर भगवान गणेश की पूजा करें। भगवान गणेश की पूजा करने के लिए माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की मूर्ति दोनों होनी चाहिए। पूजा में गणेश मंत्र का जाप करना बेहद फलदायी बताया गया है। गणेश मंत्र का जाप करते हुए 21 दुर्वा भगवान गणेश को अर्पित करें। पूजा के बाद रात में चाँद को अर्घ दें, फिर फलाहार करते हुए व्रत का पारण करें। जानिए सकट चौथ के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं। सकट चौथ के दिन सुबह जल्दी उठकर नहा धोकर साफ कपड़े पहनने चाहिए। इसके बाद आसन पर बैठकर भगवान गणेश की पूजा करनी चाहिए। पूजा के दौरान श्री गणेश को धूप और दीप दिखाना चाहिए। गणेश जी की पूजा के दौरान सीधे हाथ में जल लेकर व्रत का संकल्प लेना चाहिए। गणेश मंदिर जाकर भगवान के दर्शन करने चाहिए। विघ्नहर्ता को दुर्वा, फूल और लड्डू का भोग लगाना चाहिए। सकट चौथ के दिन तिल के लड्डू का भोग लगाना चाहिए। दिन भर अन्न नहीं खाना चाहिए और फलाहार करें। दाना देना शुभ माना जाता है।
आज के दिन सूर्योदय के बाद तक नहीं सोना चाहिए, बिना नहाए कुछ नहीं खाना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, दिन में नहीं सोना चाहिए, ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। सकट चौथ के दिन मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। जो तुलसी भगवान विष्णु को इतनी प्रिय है, उसे भगवान गणेश को भूल से भी नहीं चढ़ाना चाहिए। इसलिए सकट चौथ व्रत के दिन पूजा करने के दौरान भगवान गणेश को तुलसी न चढ़ाएं, वरना ईश्वर नाराज हो सकते हैं। तुलसी की जगह आप भगवान गणेश को दुर्वा चढ़ाएं। ऐसा करने से विघ्नहर्ता गणेश प्रसन्न होंगे और स्वास्थ्य लाभ के साथ ही धन संपत्ति में भी वृद्धि करेंगे। वैसे तो सकट चौथ के दिन महिलाएं व्रत रखती हैं, इसके बावजूद अगर आप फलाहार करने की सोच रही हो तो इस दिन जमीन के अंदर उगने वाले कंदमूल का सेवन नहीं करना चाहिए। यही कारण है संकष्टी चतुर्थी के दिन व्यक्ति को मूली, चुकंदर, गाजर, जिमीकंद, शकरकंद आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आर्थिक नुकसान उठाना पड़ सकता है। जिस तरह करवा चौथ के व्रत के दिन चाँद को अर्घ देने के बाद ही व्रत खोला जाता है, ठीक उसी तरह सकट चौथ व्रत के दिन भी चंद्रमा को अर्घ देना बहुत जरूरी होता है। चाँद को अर्घ दिए बिना व्रत पूर्ण नहीं माना जाता।